हाय फ्रेंड्स, मैं KUMAR DHANJIT SINGH, मैं आप सभी को इस वीडियो में SSC GD का जो 2019 में एग्जाम हुआ था उसमें से MATH का ये पार्ट 27 वीडियो आप लोगों के सामने एक प्रैक्टिस सेट के रूप में प्रस्तुत कर रहा हूँ। इस पार्ट में 22 फरवरी 2019 को shift -3 में जो भी MATH के 25 प्रश्न पूछे गए थे उन सभी प्रश्नों को हल करूँगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है पाई चार्ट से, ठीक है। ये चार्ट दिया गया है, इसमें बोला गया है कि परीक्षा के पाँच अलग-अलग वर्षों में चार अलग-अलग कक्षाओं द्वारा, मतलब चार अलग-अलग वर्गों द्वारा परिणाम का प्रतिशत तालिका में दर्शाया गया है, ठीक है। यहाँ पे वर्ष दिया गया है 2012 से 16 तक, ये कक्षा दिया गया है, कक्षा 9, कक्षा 10, कक्षा 11, कक्षा 12, ठीक है। अब प्रश्न क्या बोल रहा है कि 2012 से 16 में कक्षा 9 के अंकों का औसत प्रतिशत, ठीक है, औसत प्रतिशत यहाँ ध्यान दीजिएगा अंकों पर, ठीक है। क्या बोल रहा है, औसत प्रतिशत क्या है। तो सबसे पहले हमको औसत अंक निकालना होगा, उसके बाद परसेंटेज निकाल लेंगे, या जो औसत आएगा उसके आगे परसेंटेज जैसे लगा देंगे तो औसत प्रतिशत हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे गलती क्या किया है, अगर इस प्रश्न के अनुसार अगर बनाएंगे आप तो यहाँ पे आपको आंसर गलत आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको क्या करना है, देखिए यहाँ में नहीं होगा, ठीक है, 2012 से 16 तक यहाँ लिखना चाहिए, ठीक है। इसको क्या लिखना चाहिए, 2012 से 16 तक। इसलिए मैं बोलता हूँ कि प्रत्येक शिफ्ट में एक नए क्वेश्चन, मतलब कभी-कभी गलती हो जाता है, हर एक शिफ्ट में गलती नहीं होता, बट किसी ना किसी शिफ्ट में गलती हो जाता है। इसलिए आप लोग क्या करिएगा कि किसी भी क्वेश्चन पर डाउट हो तो आप लोग इंग्लिश लैंग्वेज चेंज करके इंग्लिश में देख लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि अगर कोई क्वेश्चन गलती हो जाता है तो आप अगर कंप्लेन करते हैं तो इंग्लिश वाली लैंग्वेज को ही मान्यता दी जाती है, ठीक है। चलिए हम इसका सोल्यूशन करते हैं 2012 से 16 तक, ठीक है। तो क्या करना है, कक्षा 9 का, तो कक्षा 9 ये है, ठीक है, यही वाली है कक्षा 9 की। तो औसत पर, औसत प्रतिशत अंक पूछ रहा है, औसत प्रतिशत क्या है, तो औसत बराबर क्या बताया था, संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या, सबको जोड़ देना है। जब आप जोड़ेंगे सबको तो देखिए जीरो जीरो में पाँच पाँच दस हो जाएगा, और नौ सात सोलह, छः बाईस, छः बाईस पाँच सत्ताईस, छः पाँच बत्तीस, छः एक तैंतीस, यानी तीन सौ तीस। अब कितने हैं तो पाँच हैं, तो पाँच कर दिए, पाँच से कर देंगे तो पाँच छः का तीस, तो पाँच छः का तीस, यानी छियासठ प्रतिशत हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2। दूसरा प्रश्न है, संजय और सौम्या एक साथ मिल करके 9 दिनों में एक काम को पूरा कर सकते हैं। संजय स्वयं इस काम को 15 दिनों में वही काम, यहाँ पर आगे क्या बोला है कि संजय स्वयं 15 दिनों में वही काम कर सकता है, तो वही काम सौम्या स्वयं कितने दिनों में कर सकती है, ठीक है। इसको मान लेते हैं एक्स, क्योंकि मानने में थोड़ा बनाने में आराम होगा, ठीक है, लिखना नहीं पड़ेगा संजय सौम्या। तो संजय को मान लिए एक्स और सौम्या को मान लिए वाई, तो क्या बोला, दोनों एक साथ मिल करके, यानी एक्स प्लस वाई मिल के कितने दिनों में कर सकते हैं, 9 दिनों में। और संजय स्वयं 15 दिनों में, संजय क्या माने हैं एक्स, तो एक्स कितना दिन है, 15 दिन में, ठीक है।
एक्स कर सकता है पंद्रह दिन में। टोटल काम निकालेंगे यहाँ पे तो पंद्रह नौ से कितना हो जाएगा, पैंतालीस, ठीक है, दोनों से कटने वाली संख्या, और दोनों मिलकर करेंगे तो कितना, मतलब नौ दिन में पैंतालीस काम कर सकते हैं, तो एक दिन में कितना, पाँच, और एक अकेला कितना दिन में कर सकते, एक अकेला कितना दिन में, पंद्रह दिन में करेगा पैंतालीस काम, तो एक दिन में तीन काम कर सकता है, यानी तीन यूनिट, ठीक है। अब देखिए दोनों का मैंने लिख लिया है, दोनों मिलकर करेंगे तो नौ दिनों में अकेला करेगा अगर एक्स तो पंद्रह दिन में, अगर दोनों का यहाँ कॉमन ले लें टोटल काम निकल जाएगा पैंतालीस यूनिट, नौ दिनों में पैंतालीस यूनिट दोनों मिलकर कर सकते हैं तो एक दिन में कितना, पाँच यूनिट करेंगे, ठीक है। अगर एक्स अकेला पंद्रह दिन में कम कर पंद्रह पैंतालीस यूनिट कर सकता है तो एक दिन में तीन यूनिट। अब देखिए क्या बोल रहा है कि वही काम सौम्या यानी वाई, ठीक है, कितने दिनों में पूरा कर सकता है। अब देखिए दोनों अगर मिल के करते तो पाँच कर सकते थे, ये अकेले पाँच कर रहा है, सॉरी ये अकेले कितना कर रहा है, एक्स तीन कर रहा है, तो ये कितना बचा, तीन दो पाँच यानी वाई दो, ठीक है, तो पैंतालीस बटा में क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। यानी एक्स, देखिए एक्स प्लस वाई बराबर दिया है पाँच, एक्स बराबर आइए गया तीन, तो वाई बराबर दो नहीं हो जाएगा, ठीक है। यानी वाई कितने वाई एक, एक दिन में कितना कर सकता है, दो यूनिट कर सकता है, तो पैंतालीस यूनिट कितने दिनों में करेगा, तो पैंतालीस बटा दो। अब देखिए यहाँ पूर्णांक में दिया है तो पैंतालीस बटा में दो आया था हमारा, तो दो नीचे के नीचे दो और बाईस दूना चौवालीस एक पैंतालीस नहीं हो जाएगा, तो यहाँ पे तीन हो जाएगा, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। अगला प्रश्न फिर बोडमास से है, इसका मान पूछ रहा है, ठीक है। सबसे पहले ऑफ का काम किया जाता है, बट यहाँ सॉरी सबसे पहले क्या कहता है ब्रैकेट का, तो अठारह में से चौदह जाएगा कितना हो जाएगा चार, फिर ऑफ है तो यहाँ ऑफ के जगह पर गुणा पाँच के क्या हो जाएगा बीस, ठीक है। यहाँ तक आ गया हमारा क्या बीस आ गया। अब देखिए फिर गुणा है यहाँ पे पाँच से कितना हो जाएगा पैंतीस, ठीक है, बीस प्लस पैंतीस इधर हो जाएगा तो पैंतीस और बीस कितना हो जाएगा पचपन, तो यहाँ पे पचपन नहीं हुआ, देखिए माइनस पाँच था यहाँ पे ना, तो माइनस बीस हो जाएगा, ठीक है, माइनस बीस और प्लस पैंतीस यानी कितना हो जाएगा प्लस का पंद्रह बचेगा, ठीक है। तो यानी इतना दूर का कितना आया प्लस पंद्रह, इधर क्या है बासठ, ठीक है, यहाँ तक हो गया क्लियर, ठीक है। तो बासठ पंद्रह कितना हो जाएगा सतहत्तर। ये प्रश्न देखिए अगला प्रश्न है, वार्षिक आधार पर चक्रवृद्धि दो साल के लिए तीन परसेंट प्रति वर्ष की दर से छः हज़ार रुपया पर चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, ठीक है। तो इसका कुछ मैं बताता हूँ, बट आपको इसको बनाना है, ठीक है। इसका फार्मूला बताता हूँ, फार्मूला क्या हो जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज बराबर आपको हो जाएगा मूलधन, चक्रवृद्धि ब्याज आपको होता है, देखिए सी आई होता है, सी आई बराबर क्या हो जाएगा पी यानी मूलधन इंटू वन प्लस आर, तो आर आर बटा में सौ के पावर एन, ठीक है। यहाँ पे हम मान पुट करते हैं, सी आई बराबर क्या लिखते हैं, सी आई बराबर लिखते हैं आपको यहाँ पे देखिए यहाँ पे हम मान पुट करते हैं छः हज़ार हो जाएगा इंटू वन प्लस तीन बटा में क्या हो जाएगा सौ के पावर दो। अब देखिए यहाँ पे छः हज़ार हो जाएगा इंटू सौ एकम सौ और तीन, एक सौ तीन बटा में सौ, तो कितना बार होगा स्क्वायर है तो दो बार हो जाएगा, ठीक है, एक सौ तीन बटा में सौ।
तो यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए आगे इसको आपको क्या करना है कि आप देखिए एक सौ तीन, एक सौ तीन से गुणा करके फिर छः साठ में गुणा करके आपको जो भी आएगा उसमें से ये छः हज़ार रुपया घटा लेना है, वही ब्याज हो जाएगा, ठीक है। इसमें क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज सिर्फ पूछ रहा है, मिश्रधन नहीं पूछ रहा है, ठीक है। तो ये जो आएगा आपको चक्रवृद्धि मिश्रधन आ जाएगा, इसमें से छः हज़ार घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। जो आंसर आएगा आप लोग को नीचे कमेंट में बताने हैं। या चलिए मैं बना ही देता हूँ, ठीक है, नहीं तो कितना लोग मतलब बोलेंगे कि बनाना नहीं आता तो दे देता है दूसरों को, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो ये कैंसिल हो गया था, और एक जीरो से एक जीरो ये भी कैंसिल हो गया था, तीन गुना के छः, पाँच गुना के दस, ठीक है, कितना हो गया। अब एक सौ तीन से तीन में इंटू तीन में गुणा करेंगे जब आप, अब देखिए जब गुणा करेंगे तो आपको आएगा इकतीस सौ सतासी बटा में पाँच, जब इसको डेसिमल में करेंगे तो तिरसठ पैंसठ दशमलव चार आ जाएगा, ठीक है, तिरसठ पैंसठ पैंसठ दशमलव चार, ठीक है। और इसमें से देखिए क्या हो गया, चक्रवृद्धि मिश्रधन हो गया। और इसमें से छः हज़ार घटा लेंगे, ठीक है, छः हज़ार घटा लेंगे तो कितना बचेगा, तिरसठ सौ पैंसठ यानी तीन सौ पैंसठ दशमलव चार, ठीक है। यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। अगला प्रश्न है, एक क्रिकेट टीम में ग्यारह खिलाड़ियों की औसत आयु जो है बाईस वर्ष है। जब टीम टीम में कोच की कोच की आयु को यानी जो कोच है उसको शामिल किया जाता है तो औसत आयु एक वर्ष बढ़ जाती है। टीम के कोच की आयु क्या है? अब देखिए इसको हम दो दो मीटर से बना सकते हैं। एक और मतलब आपको कई अब मेथड आ रहे होंगे बट मेरे को दो यहाँ पर नजर आ रहे हैं, ठीक है। ग्यारह को था तो बाईस था, और एक औसत बढ़ रहा है यानी उन लोगों में भी एक एक बढ़ेगा, ठीक है। तो एक चलिए इसको हम फार्मूला से ही बनाते हैं, मतलब जैसे बनाना चाहिए वैसे बनाते हैं, ठीक है। ग्यारह खिलाड़ियों का औसत आयु कितना है, बाईस वर्ष। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, टोटल आयु निकालने के लिए ग्यारह इंटू बाई बाईस, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा। अब देखिए एक और आ जा रहा है, मतलब कोच आ जा रहा है तो क्या हो जा रहा है, बारह संख्या हो जाएगा। अब कितना बढ़ जा रहा है औसत वजन, पहले बाईस था, अब क्या हो जाएगा, तेईस हो जाएगा। अब देखिए तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ बत्तीस। पहले दो सौ बत्तीस था, अब ये आ जा रहे हैं तो कितना हो जा रहा है, तेईस दूना के छियालीस है, तेईस से कम तेईस से चार सत्ताईस, यानी दो सौ छिहत्तर हो जा रहा है। तो पहले दो सौ बत्तीस था, अब जब कोच आ रहा है तो दो सौ छिहत्तर हो जा रहा है, तो अंतर कितना है, यहाँ पे अंतर निकालेंगे तो चौंतीस वर्ष आ जाएगा। यानी उसको कोच के आ जाने से क्या हो जा रहा है, चौंतीस वर्ष बढ़ जा रहा है, यानी उसका उम्र क्या हो जाएगा, चौंतीस वर्ष। आप लोग यहाँ से भी निकाल सकते थे। देखिए ग्यारह खिलाड़ियों का औसत तो बाईस वर्ष था पहले, ठीक है, तो बाईस तो होगा ही। अब देखिए बाईस पहले था, अब क्या कर रहा है, एक, एक कोच आ रहा है तो एक वर्ष बढ़ जा रहा है, यानी बारह व्यक्तियों का बढ़ जाएगा, तो बारह जोड़ देंगे इसमें, ग्यारह को पे ग्यारह, ग्यारह के जी या एक, सॉरी ग्यारह वर्ष और एक और इसका एक वर्ष, मतलब बारह व्यक्ति हो गए ना, तो बारह वर्ष जोड़ दीजिएगा तो यहाँ पर चौंतीस हो जाएगा। तो जैसे मन वैसे बना सकते हैं। अगला प्रश्न, एक निश्चित राशि पर साधारण ब्याज कुल राशि का सोलह बटा पच्चीस है, यदि दर प्रतिशत और समय दोनों समान हैं तो ब्याज दर क्या होगी, ठीक है। चलिए साधारण ब्याज ये दिया है, इसका हम देखते हैं। मान लेते हैं वो सौ रुपया है, ठीक है। अब बोलेंगे कि सौ रुपया क्यों मानना है, पाँच सौ मान सकते हैं, मतलब जीरो वाला मानना जरूर, मतलब आसानी पड़ती है बनाने में, इसलिए मान लिया, ठीक है। मान लीजिए वो सौ रुपया, ठीक है, मूलधन सौ रुपया था।
समय और दर जो दोनों सेम है, यानी एक्स एक्स हो गया, ठीक है, एक समय भी हो गया, एक्स दर भी हो गया, बटा में सौ बराबर क्या हो जाएगा। बोल रहा है कि साधारण ब्याज जो है कुल राशि का सोलह बटा पच्चीस, तो कुल राशि कितना था, सौ रुपया माने हैं, इसका सोलह बटा पच्चीस करेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस से चार बार में कट जाएगा, यानी चौंसठ हो जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, चौंसठ लिख देंगे, यानी साधारण ब्याज का फॉर्मूला हो गया। साधारण ब्याज कितना हो गया, चौंसठ रुपया, ठीक है। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, चौंसठ, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, आठ प्रतिशत, ठीक है। एक्स क्या मानते दर और समय दोनों था, तो दर हो जाएगा आठ परसेंट और समय हो जाएगा आठ वर्ष, ठीक है। अगला प्रश्न, छत्तीस और एक सौ इक्कीस के बीच माध्य अनुपात निम्न में से किसके बराबर है। इसका माध्य अनुपात पूछ रहा है। माध्य अनुपात बराबर क्या होता है, अंडर रूट ए बी, यानी पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या। पहली संख्या कितनी है, छत्तीस इंटू एक सौ इक्कीस, दूसरी संख्या। अब छत्तीस का वर्ग देखिए, इसका क्या करेंगे, तो छः इंटू छः कर सकते हैं, इंटू ग्यारह इंटू ग्यारह इसका कर सकते हैं, आप अंदर में लिख सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, इधर से एक निकल जाएगा, इधर से एक, तो छः इंटू ग्यारह क्या हो जाएगा, छाछठ हो जाएगा। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। चार्ट सेम है, उसी चार्ट से दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पे, क्वेश्चन मतलब दूसरा है, ठीक है। सभी पाँच वर्षों में किस कक्षा का औसत प्रदर्शन सबसे कम है, ठीक है। तो सबसे पहले हम कक्षा नाइन, कक्षा टेन, कक्षा इलेवन, कक्षा ट्वेल्व सबकी अलग अलग जोड़ लेंगे पाँचों वर्षों का, ठीक है। तो देखिए कक्षा नाइन का हम जोड़ते हैं पहले पाँचों वर्षों का, तो जोड़ेंगे। अब देखिए मैंने सबका जोड़ दिया, ठीक है। कक्षा इलेवेंथ का जो नाइन्थ का जो है तीन सौ तीस, और इसका आ गया दो सौ तिहत्तर, इसका आ गया दो सौ उनचास, इसका आ गया दो सौ उनतालीस, ठीक है। अब बोल रहा है कि सबसे औसत प्रदर्शन जो है सबसे कम किसका है, तो सभी तो पाँच सौ मिला है, सबका बाटा पाँच सौ मतलब सेम हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं सबसे कम किसका है, तो इसका है। तो ये किस क्लास का है, कक्षा ट्वेल्थ। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, दो त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात दो अनुपात तीन है और उनकी ऊंचाई का अनुपात तीन अनुपात दो है, तो उनके आधार का अनुपात क्या होगा। देखिए हम इसका सोल्यूशन करते हैं। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो इंटू आधार इंटू ऊंचाई, ठीक है। आधार को हम मान लेते हैं, आधार को मतलब बेस कहते हैं तो बी मान लेते हैं, ऊंचाई को एच, एच वन हो जाएगा पहला का, क्योंकि दो अलग अलग हैं, ठीक है। अब देखिए जैसा दिया था वैसा लिख लिया, त्रिभुज का क्षेत्रफल पहला वाला का, ठीक है, आधार, क्योंकि ये तो एक बटा दो दोनों में कॉमन होगा, तो ये हो जाएगा आपको यहाँ से, ठीक है, एक बटा दो इंटू आधार इंटू ऊंचाई। दूसरे को मान लेते हैं, दूसरा आधार वन आधार टू, ठीक है, दूसरा वाला का आधार टू है, ऊंचाई दो है, एच टू है, ठीक है। तो दूसरा वाला का एक बटा दो into B two into H two, B two जो है आधार टू है, एच टू मतलब ऊंचाई टू, ठीक है, बराबर दो बटा में तीन, क्योंकि त्रिभुज का क्षेत्रफल पहला का है या दूसरा वाला है दूसरा त्रिभुज क्षेत्रफल, तो इसका बराबर कितना दिया, दो बटा तीन दिया है। अब इसका मान पुट करते हैं, देखिए ये तो कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, बचा है B one by B two यानी बेस वाला, ठीक है, B one by B two into H one by H two, तो एच वन ऊंचाई का अनुपात कितना दिया, तीन अनुपात दो दिया है, तो तीन अनुपात यहाँ पे दो लिख देते हैं, तीन बटा दो बराबर दो बटा में तीन हो जाएगा। अब देखिए क्या होगा, तो अब यहाँ पे देखिए कलर चेंज कर लेते हैं, देखिए तो ये उधर जाएगा तो क्या आ जाएगा, ऊपर चला जाएगा, ठीक है, तो दो दूना का क्या हो जाएगा आपको B one ratio बी टू बराबर क्या हो जाएगा, दो दूना के चार और तीन तिरी के नौ, यानी चार रेशियो नौ हो जाएगा। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। अब देखिए अगला प्रश्न है, पाँच निरंतर संख्याओं का औसत पंद्रह है, इनमें से सबसे बड़ी संख्या क्या है। अब देखिए इसको दो मेथड से बना सकते हैं। औसत दिया है, पाँच को संख्या है, औसत मतलब माध्यक, मतलब बीच वाली संख्या क्या दिया है पंद्रह, तो बीच वाली पंद्रह हो गया। अब पाँच को संख्या करना है, दो को संख्या इधर लिख दीजिए, दो को संख्या इधर लिख दीजिए। तो देखिए इधर क्या हो जाएगा, लग, पाँच निरंतर है यानी लगातार है, तो पहले वाला में क्या हो जाएगा चौदह हो जाएगा, या तेरह हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा सोलह, यहाँ पे सत्रह। अब बोल रहा है सबसे बड़ी संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या सत्रह हो जाएगी। अब देखिए इसको नियम से बनाएंगे अगर, तो पाँच निरंतर संख्या यानी पहली संख्या मान लेते हैं एक्स, दूसरी संख्या क्या हो जाएगी एक्स प्लस वन, तीसरी संख्या क्या हो जाएगी एक्स प्लस टू, चौथी संख्या क्या हो जाएगी एक्स प्लस तीन, पाँचवीं संख्या एक्स प्लस चार। अब इन सभी का औसत कितना दिया है पंद्रह, तो पाँच संख्याओं का दिया है तो पंद्रह इंटू पाँच यानी कितना हो जाएगा पचहत्तर। और इसमें कितना हो जाएगा पाँच एक्स प्लस दस बराबर कितना हो जाएगा पचहत्तर। अब पचहत्तर में से दस जाएगा पैंसठ है, ठीक है पैंसठ, तो पाँच एक्स बराबर कितना हो जाएगा पैंसठ। अब पाँच से ये कट जाएगा तेरह बार में, यानी पहली संख्या क्या हो जाएगी तेरह हो जाएगी, वही आ गया, ठीक है देख सकते हैं आप लोग। फिर x plus one x plus two आ गया ना। इसके अनुसार भी बनाएंगे अगर, तो इससे पूछा सबसे बड़ी संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या एक्स प्लस चार, तो तेरह प्लस चार कितना हो जाएगा सत्रह हो जाएगा, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई भी मेथड आसान लगे आप लोग बना सकते हैं। अगला प्रश्न है, एक बोर्ड परीक्षा में कुल परीक्षार्थियों की संख्या, सॉरी कुल परीक्षार्थियों में से पचहत्तर परसेंट उत्तीर्ण हुए हैं, यानी पचहत्तर परसेंट जो है छात्र पास हुए हैं। यदि अनुत्तीर्ण यानी फेल, ठीक है, फेल परीक्षार्थियों की संख्या जो है छः सौ पच्चीस है, तो कुल परीक्षार्थियों की संख्या कितना है फेल। अब देखिए पचहत्तर परसेंट जो है पास हो गए तो पच्चीस परसेंट न बचे, फेल होने वाले कितने हैं पचहत्तर परसेंट पास हो गए, अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है तो हंड्रेड परसेंट को टोटल हो जाएंगे, अब माइनस पचहत्तर परसेंट, तो कहेंगे पचहत्तर परसेंट पास हो गए तो बचे कितना पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस परसेंट ये क्या है फेल है। और यही पच्चीस परसेंट बराबर क्या बता रहा है छः सौ पच्चीस, ठीक है, तो पच्चीस परसेंट बराबर छः सौ पच्चीस, तो एक परसेंट बराबर कितना हो जाएगा पच्चीस से पच्चीस बार में ये कट जाएगा, तो एक परसेंट बराबर हो गया पच्चीस, ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर कितना हो जाएगा सौ से गुणा कर दीजिए, तो पच्चीस इंटू सौ कितना हो जाएगा पच्चीस सौ, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। अगला प्रश्न है, दो ट्रेनें विपरीत दिशा से, ठीक है, मतलब एक इधर से आ रही है और एक इधर से आ रही है, बोल रहा है कि चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, चालीस से ये जा रही है और ये पचास से, ठीक है, पचास किलोमीटर प्रति घंटा की गति से अलग अलग स्थानों से, मान लीजिए ये इधर से, ठीक है, और इधर से आ रही है, ठीक है, तीन सौ साठ किलोमीटर की दूरी से आ रही है, इन दोनों के बीच की दूरी कितना है तीन सौ साठ है दोनों स्थानों के बीच, ठीक है।
अब बोल रहा है कि कितने घंटे बाद दोनों ट्रेनें एक दूसरे से मिलेंगी। इहो चालीस से आ रहा है, आई पचास से, अब विपरीत में आ रहा है। टोटल दूरी कितना तय करना है, तीन सौ साठ किलोमीटर। आई पचास से आ रहा है, चालीस से, तो दोनों तो दोनों का स्पीड जुड़ जाएगा। पचास चालीस कितना हो जाएगा, नब्बे, एक जीरो से एक जीरो, चार नौ चौके छत्तीस, चार घंटा। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। अगला प्रश्न है, सबसे बड़ी संख्या निम्न में से कौन सी है जिसे एक सौ छियालीस, दो सौ अड़तालीस और छः सौ ग्यारह को विभाजित करने पर शेषफल क्रमशः दो, आठ और ग्यारह आता है। ठीक है, चलिए हम इसका देखिए अगर फार्मूला वगैरह मतलब बनाएंगे पूरा डिटेल्स में तो पूरा लंबा हो जाएगा। ठीक है, इसको क्या करेंगे हम ऑप्शन से ही बना लेंगे। तो अब देखिए सैंतालीस से डिवाइड दीजिए इसमें, और फिर इसमें, फिर इसमें, ठीक है, एक में भी गलत नहीं आना चाहिए। एक सौ छियालीस में भागा देंगे अगर सैंतालीस यहाँ आपको हो जाएगा सात तिरी इक्कीस, चार तीन बारह, एक तेरह, माने एक सौ इकतीस। ठीक है, तो बचेगा कितना, पाँच, कितना बच रहा पंद्रह, तो यानी ये गलत हो जाएगा, ये नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ से ये कैंसिल। अब अगला क्या देखिए, चौबीस से अगर करेंगे तो चौबीस छक्का आपको अगर छः से गुणा करेंगे तो यहाँ पे चौबीस छक्का एक सौ चौवालीस यानी दो बच जाएगा। फिर इसको करेंगे तो चौबीस दहिया दो सौ चालीस, आठ बच जाएगा। फिर इसको करेंगे तो चौबीस से तो चौबीस दूना के अड़तालीस, अब बचा बारह, यानी चौबीस बचे एक सौ बीस। ठीक है, तो हो बचा मतलब तेरह। ठीक है, तो चौबीस तिया कितना हो जाएगा, मतलब चौबीस हज़ार एक सौ बीस, यानी ग्यारह यहाँ पे विशेष बच जाएगा। तो इस कंडीशन में क्या है, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। ठीक है, आप चाहें तो आगे चेक कर सकते हैं, ये सब गलत हो जाएगा क्योंकि ये छः सौ बारह तो खुद बड़ा है, ये इससे भाग लगबे नहीं करेगा। ठीक है, एक सौ चौवालीस अगर करबो करेंगे इसमें तो ठीक है, यहाँ पे तो दो से बच जाएगा, बट यहाँ पे करेंगे तो कैसे होगा। ठीक है, इसलिए अभी गलत हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। ऐसे क्वेश्चन का आपको ऑप्शन से ही बनाने हैं। अगला प्रश्न है, शीला चौबीस रुपया में तीन कलम खरीदती है और अठारह रुपया में दो कलमें तथा पैंतालीस रुपया में एक कलम बेचती है, तो लाभ या हानि प्रतिशत। अब देखिए हिंदी में ये क्वेश्चन एकदम गलत है, इसके अनुसार अगर बनाएंगे ठीक है तो ये गलत हो जाएगा। चाहिए तो वीडियो लंबा हो जाएगा, नहीं तो मैं बना करके बता देता। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये क्या बोलना चाहिए, यहाँ पे बोल रहा है कि शीला चौबीस रुपया में, मतलब चौबीस रुपया प्रति कलम यहाँ पे, ठीक है, चौबीस रुपये मतलब एक कलम का, यानी औसत दिया गया है। ठीक है, शीला जो है तीन कलम का औसत मूल्य चौबीस रुपये प्रदान करती है, यानी तीन कलम कितना में खरीदी है, बहत्तर रुपया में। ठीक है, चौबीस इंटू तीन कर देंगे। इसलिए बोलता हूँ हिंदी क्वेश्चन ज़्यादातर गलत कर रहा है ये लोग, मतलब गलती कर रहे हैं तो इतना गलती नहीं करना चाहिए, बट कर रहे हैं तो हम लोग क्या कर सकते हैं। और आप रेस यानी कंप्लेन भी करेंगे तो इंग्लिश वाले लैंग्वेज को मान्यता देते हैं, हिंदी वाले को नहीं देते हैं। ठीक है, तो आप लोग कोशिश कीजिएगा कि इंग्लिश लैंग्वेज चेंज करके आप किसी भी क्वेश्चन में अगर डाउट लगे तो आप लोग उसको इंग्लिश मतलब लैंग्वेज कन्वर्ट करके देख लीजिएगा। ठीक है, वहीं पे कितने लोगों को करने नहीं आएगा, बट मैं बता रहा हूँ वहीं से जैसे करेंगे ना तो आपको कंप्यूटर के दाएँ दाएँ साइड में सबसे ऊपर यहाँ लैंग्वेज का ऑप्शन रहता है, आप लैंग्वेज यहाँ पे क्लिक करके कोई भी लैंग्वेज बाईस तेईस लैंग्वेज रहता है। ठीक है, तो आप लोग इंग्लिश यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई भी प्रश्न आपको फंसे मतलब लगे बना रहे हैं गलत हो रहा है तो वहाँ से इंग्लिश लैंग्वेज में चेंज करके देख लीजिएगा, वहाँ ठीक रहता है। ठीक है, अगर वहाँ गलत है तभी आप कंप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब इसका हम बनाते हैं, यहाँ पे औसत होगा तो यानी खरीदा कितना में, चौबीस रुपया के भाव से तीन कलम, यानी तीन इंटू चौबीस, यानी कितना चुकता किया, बहत्तर रुपया। ये क्या हो गया आपको, सीपी हो गया। अब देखिए अठारह रुपया में दो कलम, अठारह रुपया में नहीं आएगा, अठारह रुपया के भाव से, मतलब औसत है ये, ठीक है। तो ये कितना में बेच दिया, दो गो कलम यहाँ बेच दिया है, अठारह इंटू दो मतलब छत्तीस रुपया में, दो गो बेचा है छत्तीस रुपया में। एगो और कितना बेच दिया, पैंतालीस रुपया में, एगो औसत तो मतलब पैंतालीस रुपया ना होगा, तो छत्तीस प्लस पैंतालीस कर देंगे तो छः पाँच ग्यारह के एक तीन चार सात एक आठ, यानी इक्यासी रुपया में, ठीक है। तो इक्यासी रुपया क्या हो जाएगा आपको यहाँ पे, एस पी हो जाएगा, यानी विक्रय मूल्य, ठीक है। अब देखिए तो इसमें अगर पूछ देता है कि लाभ या हानि, तो देखिए बहत्तर रुपया में खरीदा इक्यासी रुपया में बेच दी है, सिला है, ठीक है, बहत्तर रुपया में खरीदी है इक्यासी रुपया में बेच दी है, तो कितना का फायदा कमा ली, नौ रुपया का, यानी नौ रुपया क्या हो गया उसको प्रॉफिट, यानी लाभ हो गया, ठीक है। तो रुपया में पूछता तो हम तो मार लेते हैं नौ रुपया पर परसेंटेज में दे रहा है, तो नौ कित नौ रुपया कितने पर लाभ हुआ है, सीपी पे, यानी बहत्तर रुपया पे इंटू सौ कर देंगे, नौ हुआ नौ से आठ बार में बहत्तर। अब देखिए दो से चार से दो बार में, चार से एक कर जाएगा पच्चीस बार में, पच्चीस बाटा में दो यानी साढ़े बारह परसेंट यहाँ पे क्या हो जाएगा, गलती है घेरा था, लाभ होगा, ठीक है, साढ़े बारह परसेंट लाभ हो जाएगा। देखिए साढ़े बारह परसेंट दोनों में दिया है, जैसा कि मैं यहाँ गलती कर रहा था अभी, तो आप लोग क्या करते हैं एग्जाम हॉल में कि इधर नहीं देख रहे हैं कि लाभ हो रहा है कि हानि, डायरेक्ट बारह पॉइंट पाँच देखे और उसी पर टिक कर दिए, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है, पहले देख लेना है, ऑप्शनों पर ध्यान देना है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, समांतर चतुर्भुज का आधार उसकी ऊंचाई से दोगुना है। जो आधार है, ठीक है, आ, मतलब आधार है ऊंचाई से क्या है, दुगुना है, मतलब आधार को मान लेते हैं अगर, देखिए ऊंचाई को मानते हैं अगर एक्स, तो आधार कितना हो जाएगा, दो एक्स, ठीक है। अब चलिए देखिए क्या बोल रहा है, तो जो है आधार उसकी ऊंचाई से दोगुना है और इसका क्षेत्रफल जो है दो सौ अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो समांतर चतुर्भुज का आधार है, मतलब समांतर चतुर्भुज का आधार पूछ रहा है कि कितना है, ठीक है। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है आधार इंटू ऊंचाई, तो क्या हो जाएगा two x into sorry two x into x हो जाएगा, आधार इंटू ऊंचाई हो गया, बराबर कितना दिया है, दो सौ अट्ठासी दिया है, तो दो से कितना बार में कट जाएगा, ये कट जाएगा चौदह, मतलब एक सौ चौवालीस बार में, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस, एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, अंडर रूट चक जाएगा, तो एक्स बराबर आ जाएगा कितना, बारह, ठीक है, तो बारह हो गया। तो ये क्या हो गया, ये तो ऊंचाई हो गया, बट आधार पूछ रहा है, तो आधार कितना है, दो एक्स, तो दो एक्स यानी एक्स इंटू दो, तो बारह दूना कितना हो जाएगा, चौबीस। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। अगला प्रश्न, एक व्यापारी ने अठारह हज़ार आठ सौ रुपया में एक मशीन बेची और उसे छः परसेंट का जो है नुकसान हुआ, यानी हानि हुआ, तो मशीन का लागत मूल्य क्या है। मतलब इतना में बेच रहा है तो छः परसेंट का नुकसान हो रहा है, यानी कितने में बेच रहा है, कितना परसेंट पर, छः परसेंट नुकसान यानी चौरानवे परसेंट पे, तो चौरानवे परसेंट मिल रहा है इसको, मतलब छः परसेंट नुकसान हो गया तो चौरानवे परसेंट मिल रहा है, चौरानवे परसेंट मिल रहा है, चौरानवे परसेंट में कितना दे रहा है, अठारह हज़ार आठ सौ।
ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट मशीन का लागत मूल्य यानी हंड्रेड परसेंट निकालना है, तो इसके इतना बटा में कर देंगे चौरानवे इंटू हंड्रेड कर देंगे हंड्रेड परसेंट बराबर, ठीक है, ये हो जाएगा हंड्रेड परसेंट के बराबर, ठीक है। अब देखिए कटाई गया यहाँ पे, तो चौरानवे से देखिए चौरानवे से क्या हो जाएगा, दो बार में एक सौ अट्ठासी या दो जीरो है तो दो सौ, फिर दो सौ से सौ में गुणा करेंगे तो दो जीरो और यानी बीस हज़ार यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। फिर वही चार्ट दे दिया, मतलब आज का लास्ट क्वेश्चन ये चार्ट से, ये इसमें पूछ रहा है कि किस वर्ष में सभी चार कक्षाओं का औसत प्रदर्शन अधिकतम है, ठीक है। तो इसमें भी वैसे ही करना है, सबको जोड़ लेना है, ठीक है, सभी कक्षा सभी कक्षाओं को जोड़ लेना है, जिसमें सबसे ज़्यादा अंक है उसी को मार देना है। देखिए इसमें ऐसे नहीं जोड़ना है, किस वर्ष पूछ रहा है यानी ऐसे जोड़ना है, 2012 वाली टोटल जोड़ देना है, फिर 2013 वाली, फिर 14 वाली, 15, 16 ऐसे करना है, ठीक है। अब देखिए सबका मैंने जोड़ लिया तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये इसका है, ठीक है, और सामने सबका लिखा हुआ है। तो यहाँ पर किसका अधिकतम लग रहा है, सबके बटा में पाँच सौ करिए या सबके बटा में पाँच सौ है तो इसमें जब से जिसका सबसे ज़्यादा होगा उसका सबसे ज़्यादा होगा, तो इसमें किसका ज़्यादा है, तो 2012 में, ठीक है, ऑप्शन एक, सॉरी ऑप्शन एक नहीं, जिसमें मतलब 2012 होगा इसका राइट आंसर, 2012 वर्ष में जो है इसका औसत प्रदर्शन जो है अधिकतम है, कि आप लोग यहाँ पे आंसर भी देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, दो ट्रेनों की गति के बीच का अनुपात तीन अनुपात चार है, दूसरी यदि दूसरी ट्रेन पाँच घंटे में अस्सी किलोमीटर की दूरी तय करती है तो पहली ट्रेन की गति क्या है। ये कितना देरी में किया है, तो पाँच घंटा में आठ सौ, पाँच घंटा में आठ सौ, तो एक घंटा में कितना करेगा, पाँच, पाँच से डिवाइड कर दीजिए, तो यानी पाँच घंटा, तो आठ सौ कितना में किया है, पाँच घंटा में, पाँच से कितना हो जाएगा एक सौ साठ। अब देखिए दूसरी ट्रेन का है यानी चार बराबर, ठीक है, तो चार अनुपात बराबर दिया है एक सौ साठ। तो अब देखिए अब यहाँ से तो एक घंटा का निकला एक घंटा और चार मतलब ये कितना है, तो ये चार अनुपात में है, तो चार अनुपात बराबर एक सौ साठ, तो तीन अनुपात बराबर पूछ रहा है, तो एक अनुपात बराबर पहले निकाल लेते हैं, तो कितना हो जाएगा चालीस, और तीन अनुपात बराबर तो चालीस इंटू तीन, तो चालीस तीन एक सौ बीस हो जाएगा। यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। अगला प्रश्न, एक्स वाई और जेड के बीच चार हज़ार छः सौ रुपया की राशि एक बटा दो अनुपात दो बटा तीन अनुपात तीन बटा चार के अनुपात में वितरित की गई, तो वाई का हिस्सा पूछ रहा है, ठीक है। तो अब देखिए सबसे पहले हम लोग इसको क्या करना है, वन लीनियर मतलब एक लाइन में करना होगा, तीनों को लिख लेते हैं एक्स वाई जेड, ठीक है। एक बटा दो है, दो बटा तीन है, तीन बटा में चार है। अब क्या करते हैं एक लाइन में करने के लिए, तो तीनों का एलसीएम लेंगे, इसका, इसका और इसका, तो क्या हो जाएगा बारह, मतलब कोई ऐसी संख्या लीजिए कि मतलब तीनों से कटे, तो बारह इंटू बारह, चार से ये कितना बार में चल जाएगा तीन बार में, तीन से ये चल जाएगा चार बार में, दो से ये चल जाएगा छः बार में, यानी ये एक्स का रेशियो कितना आ जाएगा छः रेशियो आठ रेशियो तीन के नौ। अब देखिए मान लीजिए एक्स है, ठीक है, एक्स से कोई दिक्कत नहीं है, सब में ये कट जाएगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा तीनों में गुणा करने से। किसी भी संख्या में तीनों से गुणा कीजिए या तीन एक ही संख्या से भागा दीजिए, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो टोटल वाला कितना दिया है, तीनों को मिला लेंगे हिस्सा तो छः आठ चौदह नौ तेईस हिस्सा है, ठीक है, कितना है, तेईस हिस्सा है। तो तेईस हिस्सा बराबर कितना है, छियालीस सौ रुपया है। तो एक हिस्सा बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ। तो दो सौ, अब बोल रहा है वाई का हिस्सा, तो एक हिस्सा बराबर मतलब एक्स बराबर यानी एक हिस्सा बराबर हो गया दो सौ, तो इसका कितना था आठ एक्स, तो दो सौ इंटू आठ कर देंगे तो सोलह सौ हो जाएगा। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। अगला प्रश्न है, चार हज़ार बिक्री वाले मतलब अंकित मूल्य वाले एक डाइनिंग सेट को आठ परसेंट की छूट पर बेचा जाता है और इस पर दस परसेंट का लाभ होता है, ठीक है। तो डाइनिंग सेट का लागत मूल्य यानी क्रय मूल्य क्या था, तो इसको आप दो मेथड से बना सकते हैं, या तो डायरेक्ट बना सकते हैं या ऐसे बना सकते हैं। अंकित मूल्य बराबर जो फार्मूला बताता हूँ मैं कि अंकित मूल्य, अंकित मूल्य बराबर सौ इंटू सौ प्लस लाभ तो एक सौ दस हो जाएगा बटा में, सॉरी अंकित मूल्य बराबर तो क्या बताता हूँ, सी पी बताता हूँ, ठीक है, सी पी इंटू सौ प्लस माइनस लाभ या हानि बटा में सौ माइनस छूट, ठीक है। तो आप इस पर भी बना सकते हैं या आप ऐसे डायरेक्ट बना सकते हैं। ऐसे डायरेक्ट बना सकते हैं कैसे, मान लेते हैं इसका मूल्य जो है क्रय मूल्य एक्स था, एक्स का अब देखिए आठ परसेंट छूट यानी बानवे परसेंट, बानवे बटा में सौ का दस परसेंट लाभ होता है यानी एक सौ दस बटा में सौ, जाकर क्या हो जा रहा है चार हज़ार में बिच रहा, बिका रहा है, ठीक है। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, देखिए यहाँ कुछ मिस्टेक हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर उसी पर हम बनाते हैं, ठीक है, पहले वाले पे वही लगाइएगा, वही से मतलब अच्छा पड़ता है वहाँ से बनाने में, ठीक है, आराम पड़ती है। तो अंकित मूल्य, अंकित मूल्य कितना दिया है चार हज़ार बराबर सी पी, तो सी पी को हम मान लेते हैं एक्स इंटू प्लस सौ प्लस लाभ या हानि, सॉरी प्लस माइनस, तो जब लाभ होगा तो प्लस होगा, माइनस होगा कब, जब हानि होगा, ठीक है। तो सौ लाभ हुआ है तो कितना हो जाएगा एक सौ दस हो जाएगा, जुड़ जाएगा बटा में हानि यहाँ छूट दिया है तो सौ माइनस छूट तो यानी कितना सौ माइनस आठ छूट छूट देगा तो बानवे, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल। अब देखिए बानवे से चार में गुणा करेंगे तो दो चौके आठ, नौ चौके छत्तीस, दो गो जीरो है बटा में ग्यारह, ठीक है, बराबर एक्स। जब इसको डेसिमल में करेंगे तो आपको डेसिमल में आ जाएगा आपको यहाँ पे तैंतीस पैंतालीस दशमलव चार पाँच, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, ठीक है। आप लोग गुणा करके देख सकते हैं, अरे डिवाइड करके देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, श्वेता तीस घंटे में एक दीवार पेंट करती है जबकि अंशुल चालीस घंटे में इसे पेंट करती है। वे दोनों एक साथ पेंट करते हैं और चौदह हज़ार रुपया का भुगतान प्राप्त करते हैं, यानी दोनों मिलकर करेंगे तो चौदह हज़ार रुपया प्राप्त करेंगे, ठीक है, अंशुल का हिस्सा। अब देखिए श्वेता को एस लिखते हैं, अंशुल को लिखते हैं ए। श्वेता जो है तीस घंटे में पेंट कर सकती है, ई कर सकती है चालीस घंटे में, दोनों काम जैसा बताए हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा एक सौ बीस एलसीएम ले लेंगे, ये मतलब एक यूनिट कितना करेगा चार कर सकता है, एक घंटे में, और ये तीन कर, तीन, तीन यूनिट कर सकते हैं, ठीक है। तो यानी एस और ए, ये कितना अनुपात में इनका हिस्सा हो जाएगा, एस का हो जाएगा चार हिस्सा, इसका हो जाएगा तीन हिस्सा। टोटल हिस्सा बराबर कितना दिया, चार तीन सात हो जाता है यहाँ पे, तो सात हिस्सा बराबर दिया है चौदह हज़ार, ठीक है, चौदह हज़ार। तो सात से दो बार में कट जाएगा यानी दो हज़ार, एक हिस्सा बराबर कितना हो जाएगा यहाँ पे दो हज़ार, ठीक है। यहाँ पे एक्स रख लीजिए, हिस्सा हो जाएगा, ठीक है। तो दो हज़ार हो गया। अब क्या बोल रहा है कि अंशुल का हिस्सा, तो तीन एक्स, तो तीन गुणा कितना ना दो हज़ार, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा दो तीन छः हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। अगला प्रश्न, एक क्रिकेट श्रृंखला में एक बल्लेबाज द्वारा बनाए गए रन इतना है, माध्यिका क्या होगा। सबसे पहले जैसा कि मैंने बताया हूँ कि असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, उसके बाद संख्या गिनना है। तो असेंडिंग ऑर्डर में खुद दिया गया है, ठीक है। तो इसके बाद हम संख्या गिन लेते हैं, दो दो चार दो छः हो गया, यानी इवेन नंबर, ठीक है। तो छः हो गया, तो क्या करना है, बीच वाली दो संख्या निकाल लेनी है, उसके बाद हमें दो, दोनों संख्याओं को जोड़ करके दो से डिवाइड कर देनी है। तो दो, बीच वाली संख्या कैसे लिख लेगी, अब देखिए यहाँ से कलर चेंज कर लेता हूँ, तो छः है यानी दो इधर से हटा दीजिए, दो इधर से, यानी अड़तीस और छप्पन हो जाएगा, ठीक है। तो अड़तीस प्लस छप्पन कर देंगे, डिवाइड बाई टू कर देंगे, तो कितना हो जाएगा, आठ छः चौदह, पाँच तीन आठ एक नौ बटा में दो, चौरानवे बटा में दो, तो दो से कितना बार कर जाएगा, सैंतालीस बार में। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। अब देखिए अगला प्रश्न है, ये भी बोर्ड से, पहले छोटा कोष्ठ यहाँ पर क्या हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, यहाँ डिवाइड है डिवाइड कर देते हैं, माइनस दो का क्यू माइनस तो दो दूना क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, प्लस तीन। अब देखिए छः से कितना बार में कटेगा, तो छः से ये कट जाएगा आपको पंद्रह बार में, अब पंद्रह माइनस चार कितना हो जाएगा, ग्यारह प्लस तीन तो चौदह, ठीक है। यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न दे रहा है, यदि वृत्त की त्रिज्या दस परसेंट कम हो जाती है तो इसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी होगी, ठीक है। अगर दस परसेंट कम दे रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे भी माइनस दस ले लेंगे, यहाँ पे भी दो दो गो मतलब रहना चाहिए, ठीक है, एक हो या दो हो तो आपको क्या फॉर्मूला लगाना है कि X plus Y plus minus X Y बटा में हंड्रेड, ठीक है। तो चलिए हम उसका लगाते हैं यहाँ पे, तो एक्स को क्या मान लें, दस है, कम हो रहा है तो यानी माइनस में होगा, माइनस दस माइनस दस। अब देखिए माइनस है माइनस क्या हो जाएगा, प्लस इंटू एक्स वाई, तो दस इंटू दस बटा में सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, बचा क्या, एक बचा, और दस दस बीस, और बीस में प्लस एक है तो क्या हो जाएगा, माइनस उन्नीस, यानी उन्नीस परसेंट क्या हो जाएगा, कमी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। कि एक आयत हो कोई भी हो, मतलब दस परसेंट कमी करे या बीस परसेंट कमी करे, यानी दो गो यूनिट दिया है या दस परसेंट कमी करके बीस परसेंट बढ़ा दे, तो आपको क्या करना है, सेम फार्मूला लगाना है आपको, X plus Y plus minus X Y बटा में सौ। अब यहाँ प्लस होगा कि माइनस कैसे पता चलेगा, तो ये अगर ये कमी और बढ़ोतरी रहेगा यानी माइनस प्लस रहेगा तो यहाँ पे दोरंगा चिन्ह रहेगा तो यहाँ पे माइनस होगा, अगर सेम चिन्ह रहेगा तो यहाँ पे प्लस होगा, ठीक है। यही फार्मूला पे आपको बन जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक मिश्रण में चार अनुपात तीन के अनुपात में दूध और पानी है। जब इस मिश्रण में पाँच लीटर पानी डाला जाता है तो दूध और पानी का अनुपात जो है छः अनुपात सात हो जाता है। तो मिश्रण में दूध की मात्रा। अब देखिए हम मान लेते हैं मिश्रण में कितना है, तो दूध और पानी है, तो दूध और पानी चार एक्स बटा में तीन एक्स, ठीक है, एक्स कॉमा कोई दिक्कत नहीं है, एक्स से गुणा कर देने से तो चार एक्स तीन एक्स है। अब क्या बोल रहा है, ऊपर वाला क्या है, ये दूध है, ठीक है, ये मिल्क है, ये वाटर है, ठीक है। तो बोल रहा है कि इसमें पाँच लीटर पानी डाला जाता है, यानी पानी और डाल दिया पाँच लीटर, तो पाँच कर दिए, तब क्या हो जा रहा है, छः बटा में सात हो जा रहा है। अब कर लीजिए यहाँ से, तो चार सात अट्ठाईस एक्स हो जाएगा बराबर छत्तीस अठारह एक्स प्लस छः छः पच्चीस तीस। अब देखिए अट्ठाईस में ये जाएगा तो कितना हो जाएगा, द अठारह द अठारह जाएगा, इधर आएगा तो माइनस में, तो दस एक्स बराबर तीस हो जाएगा, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा तीन, ठीक है। अब पूछ रहा है कि मिश्रण में दूध की मात्रा कितनी है, तो दूध ही वाला था ना चार एक्स, तो चार एक्स के ऊपर आ गया हमारा तीन, तो तीन चार तीन कितना हो जाएगा बारह लीटर। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, ठीक है। आज का प्रश्न यहीं पे समाप्त होता है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो में से मदद मिली होगी या समझ में आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। रेगुलर कैंडिडेट रेगुलर कैंडिडेट अगर आप हैं तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिलता है, मैं बनाने का मन करता है, ठीक है, अन्यथा नहीं करता है। तो आ, अगर आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट में दे सकते हैं। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा, अगर सही लगे तो। अगर आपके ज़रूरत के लायक नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब मत कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।